इस वीडियो में हम बात करेंगे Capablanca और Rudolf के बीच में खेली गई एक गेम के बारे में। यहाँ पर White pieces के साथ Capablanca खेल रहे हैं और ब्लैक के साथ Rudolf. तो यहाँ पर Capablanca ने शुरुआत की ई फोर से और ब्लैक ने रिप्लाई दिया E five, knight F three, knight C six, knight C three, knight F six, four knight variation, bishop B five, bishop B four, double Spanish game. और यहाँ पर Capablanca और Rudolf दोनों ने किंग साइड कैसलिंग कर लिया। डी थ्री, डी सिक्स, तो यहाँ तक तो गेम सेम ही रही। Bishop G five, knight E seven, knight H four, C six. यहाँ पर बिशप पर प्रेशर है तो बिशप सी फोर, यहाँ पर नाइट ई एट। अगर यहाँ पर ब्लैक इस नाइट को ना मूव करके अगर कुछ और मूव करता है बिशप डी सेवन, तो यहाँ पर नेक्स्ट मूव में bishop captures knight F six आएगा और यहाँ पर जी कैप्चर्स बिशप एफ सिक्स के बाद ब्लैक की किंग साइड वीक हो जाएगी। तो यहाँ पर इसीलिए ब्लैक ने नाइट ई एट मूव किया। यहाँ पर नाइट जी सिक्स भी मूव आ सकता है, लेकिन यहाँ पर ब्लैक ने नाइट ई एट मूव किया। F four, bishop C five check, तो यहाँ पर king H one, E captures F four, rook captures F four, bishop E six. तो यहाँ पर वीडियो वॉच करके सोचिए कि Capablanca ने क्या मूव किया होगा जिसके बाद यहाँ पर ब्लैक की गेम पूरी तरीके से बिगड़ गई। तो यहाँ पर Capablanca ने bishop captures bishop E six move किया और यहाँ पर F captures bishop E six के बाद Capablanca ने इस रुक को एक्सचेंज कर लिया। Rook captures rook F eight check, तो यहाँ पर किंग को ये रुक को लेना ही होगा। King captures rook F eight. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एफ फाइल पूरी तरीके से ओपन हो चुकी है। तो यहाँ पर Capablanca के लिए अटैक करना बहुत ही आसान हो जाएगा। Queen G four, queen D seven, rook F eight check. तो यहाँ पर नाइट एफ सिक्स तो आ नहीं सकता क्योंकि यहाँ पर बिशप कैप्चर्स नाइट के बाद जी कैप्चर्स बिशप और यहाँ पर रुक कैप्चर्स एफ सिक्स चेक आएगा। यहाँ पर किंग ई एट मूव आता है, क्वीन एच फाइव चेक आ जाएगा। तो यहाँ पर नाइट जी सिक्स के बाद knight captures knight, H captures knight और यहाँ पर क्वीन एच एट के बाद किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है, किंग ई सेवन। और यहाँ पर क्वीन जी सेवन चेक के बाद ज़्यादा मूव्स है नहीं ब्लैक के पास। King D eight, rook F eight check, तो यहाँ पर king C seven, queen captures queen, king captures queen और यहाँ पर रुक कैप्चर्स रुक के बाद आप देख सकते हैं कि ब्लैक टोटली एक पीस डाउन है। तो यहाँ पर एंड गेम में ब्लैक को रिजाइन करना ही होगा।
और यहाँ और यहाँ से किंग डी एट भी मूव आता है तो नेक्स्ट मूव में रुक एफ़ एट चेक आएगा, किंग सी सेवन और यहाँ पर रुक कैप्चर्स रुक ए वन आ जाएगा। तो यहाँ से भी ब्लैक एक पीस डाउन हो जाएगा तो ब्लैक को यहाँ से भी रिजाइन करना ही होगा। तो यहाँ पर ब्लैक ने पहले मूव किया किंग जी एट और यहाँ पर वीडियो पॉज करके सोचे कि Capablanca ने क्या मूव किया होगा, जिसके बाद यहाँ पर ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। तो यहाँ पर Capablanca ने क्वीन एफ थ्री मूव किया और यहाँ पर इस मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन कर दिया। रिजाइन की वजह ये है कि यहाँ पर अगर ब्लैक चेकमेट को बचाने जाए तो ब्लैक एक पीस डाउन हो जाएगा, तो आगे जाके एंड गेम में फिर से वही बात हो गई, ब्लैक को रिजाइन करना ही होगा। अगर यहाँ पर नाइट एफ सिक्स मूव आता है तो bishop captures knight F six आ जाएगा और यहाँ पर जी कैप्चर्स बिशॉप एफ सिक्स के बाद क्वीन कैप्चर्स एफ सिक्स आएगा और यहाँ से हम देख सकते हैं कि ब्लैक के किंग के लिए ज़्यादा स्क्वायर्स है नहीं जाने के लिए। यहाँ पर रुक एफ एट तो आ नहीं सकता क्योंकि क्वीन कैप्चर्स रुक चेकमेट है। और यहाँ पर क्वीन ई एट मूव आता है तो नेक्स्ट मूव में queen captures E six check आएगा। तो यहाँ पर अगर किंग जी सेवन मूव होता है तो क्वीन, तो यहाँ पर क्वीन एफ सिक्स चेक आएगा और यहाँ से आप देख सकते हैं कि किंग के लिए अभी भी सिर्फ एक ही स्क्वायर है, किंग जी एट और यहाँ पर नाइट एफ फाइव चेकमेट की थ्रेट है। तो यहाँ पर अभी क्वीन एफ एट पर मूव होती है तो नेक्स्ट मूव में नाइट कैप्चर्स नाइट चेक आएगा। तो यहाँ पर फोर्सफुली इस नाइट को ब्लैक को लेना ही होगा, क्वीन कैप्चर्स नाइट और यहाँ पर क्वीन कैप्चर्स क्वीन के बाद ब्लैक के लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा क्वीन के बिना खेलना। और अगर यहाँ पर knight captures knight F five move आता है तो नेक्स्ट मूव में रुक कैप्चर्स नाइट आ जाएगा और यहाँ पर फोर्सफुली मेट हो ही रहा है। तो यहाँ पर बिशॉप ई थ्री मूव आता है तो यहाँ पर नेक्स्ट मूव में रुक एफ थ्री और यहाँ पर एच सिक्स के बाद रुक जी थ्री चेक आएगा और यहाँ पर बिशॉप अगर बीच में आता है तो नेक्स्ट मूव में एच फोर आएगा। और यहाँ पर मैंने कहा था पहले ही कि ब्लैक को एक पीस डाउन होना पड़ेगा अगर चेकमेट को बचाना चाहे तो। तो यहाँ पर चेकमेट को बचाने की वजह से ब्लैक एक पीस डाउन हो जाएगा, तो फिर से एंड गेम में जाकर ब्लैक को रिजाइन करना ही होगा। अगर यहाँ पर किंग एच एट पर मूव होता है तो नेक्स्ट मूव में रुक एफ सेवन आ जाएगा और यहाँ पर एक तरफ नाइट जा रहा है और एक तरफ चेकमेट की थ्रेट है। अगर यहाँ पर नाइट को बचाने जाए, नाइट जी सिक्स मूव आता है तो नेक्स्ट मूव में क्वीन एफ सिक्स चेक आ जाएगा और यहाँ पर किंग के लिए सिर्फ एक ही स्क्वायर है, किंग जी एट, और यहाँ पर नेक्स्ट मूव में क्वीन जी सेवन चेकमेट आ रहा है। और अगर यहाँ पर क्वीन एफ सिक्स के बाद यहाँ पर नाइट अगर बीच में आता है, नाइट जी सिक्स, तो पहले नाइट कैप्चर्स नाइट जी सिक्स आएगा, एच कैप्चर्स नाइट और यहाँ पर क्वीन कैप्चर्स जी सिक्स के बाद अगर क्वीन बीच में आती है क्वीन जी सेवन, तो यहाँ पर क्वीन ई सिक्स चेक आएगा। तो यहाँ पर किंग के पास सिर्फ दो ही ऑप्शन है, किंग एच सेवन पर तो मूव हो नहीं सकता क्योंकि नेक्स्ट मूव में रुक एफ सेवन आ जाएगा, तो यहाँ पर ब्लैक की क्वीन पिन हो जाएगी, तो ब्लैक को अपनी क्वीन गंवानी होगी और यहाँ पर ब्लैक को रिजाइन करना ही होगा। और अगर यहाँ पर किंग एच एट पर मूव होता है तो भी यहाँ पर नेक्स्ट मूव में रुक एफ सेवन आएगा, तो यहाँ पर ब्लैक के लिए ज़्यादा स्क्वायर से ही नहीं। नेक्स्ट मूव में यहाँ पर क्वीन एच, यहाँ पर क्वीन एच सिक्स चेक आ जाएगा, तो यहाँ पर क्वीन एच सेवन के बाद queen captures queen H seven checkmate ही आ जाएगा। तो यहाँ पर इसी सब कैलकुलेशन की वजह से ब्लैक ने क्वीन एफ थ्री के बाद रिजाइन कर दिया।